अगली हेडिंग भू मंदली ताप बृध्धी और हरित ग्रिः प्रभाव के बारे में ग्लोबल वार्मिंग एंड ग्रीन हाउस इफेक्ट के बारे में द्यान समझेगा मैं मनिश गुपता अपने चैनल में आपका स्वागत करता हूं सौर उर्जा का 75% भाग पिर्थवी की सतह द्वारा अवसोसित कर लिया जाता है सुर की उर्जा का 75% भाग जो है पिर्थवी की सतह द्वारा अवसोसित कर लिया जाता है जिससे इसके ताप में बृध्धी होती है सेस उस्मा बाई मंडल में पुना रिलीज हो जाती है बाई मंडल में पुना विक्रित हो जाती है उस्मा का कुछ भाग बाई मंडल में उपस्थित गैसों द्वारा पर ग्रहित कर लिया जाता है रोक लिया जाता है उस्मा का कुछ भाग बाई मंडल में उपस्तित गैसों जैसे की कार्बन डाई अकसाइड, ओजोन, क्लोरो फ्लोरो कार्बन, योगिकों तथा जल्वास्व के द्वारा प्रग्रहित कर लिया जाता है जिससे बाई मंडल के तापमान में ब्रिद्धी होती है यही भू मंडली ताप ब्रिद्धी का कारण होता है ठीक है तो आप देख रहे हैं कि स्वरुजा का 75% भाग पिर्थवी की सतह द्वारा अवसोसित कर लिया जाता है जिस्ते इसके ताप में ब्रिद्धी होती है सेंस उसमा बाई मंडल में पुना विक्रेत हो जाती है उसमा का कुछ भाग बाई मंडल में उपस्थित गैसों जैसे की कारबन डायक्साइड, ओजोन, क्लोरो प्लोरो कारबन, योगिकों तथा जलवास द्वारा प्रो ग्रहित कर लिया जाता है जिससे बाई मंडल के ठंडे अस्थानों पर फूल, सबजियां, फल आधी कांच आवरण छेत्र में बिक्सित होते हैं। हरित ग्रिय में रहते हैं। यद्दप्य हम किसी कांच द्वारा ढखे नहीं रहते हैं। तथा पी वायु का एक आवरण जिसे वायु मंडल कहते हैं। सताब्दियों से पिर्थवी का ताप इस्थिर रखे हुए है। परन्तु आजकल इसमें धीमा परिवर्तन हो रहा है। कांच सुर्य की गर्मी को अंदर थामे रखता है। उसी प्रकार वायु मंडल सुर्य की उस्मा को पिर्थवी के निकट अवसो से कर लेता है। तथा इसे गर्म बनाये रखता है। इसे प्राकिर्तिक हरिग्री प्रभा करते हैं। तो जिस प्रकार हरित्ग्री में कांच जो है सुर्य की गर्मी को अंदर थामे रखता है। उसी प्रकार वायु मंडल जो है सुर्य की उस्मा को पिर्थवी के निकट अवसो से कर लेता है। तथा इसे गर्म बनाये रखता है। इसे प्राकिर्तिक हरित्ग्री प्रभाव काते हैं क्योंकि यह पिर्थवी के तापमान की रख्चा करके जीवन योग्य बनाता है। द्रिश्य प्रकास हरित ग्री में पारदर्सी कांच में से गुजर कर सुरिके विक्रण, मृदा तथा पौधों को घर्म रखते हैं द्रिश्य प्रकास हरित ग्री के पारदर्सी कांच में से गुजर कर सुरिके विक्रण, मृदा तथा पौधों को घर्म रखते हैं इसके विप्रित गरम मृदा और पौधे जो हैं उसमी छेतर के औरक्त विक्रणों को औरक्त विक्रणों का उसरजन करते हैं यह क्रिया विधी सौर उर्जा को हरित ग्री में संग्रहित रखता है यह क्रिया विधी जो है सौरिके उर्जा को हरित ग्री में इस्टोर रखता है इसी प्रकार कारबन डाय अक्साइड के अण जो हैं उसमा को संग्रहित कर लेते हैं क्योंकि यह सौर के प्रकास के लिए पारदर्शक होते हैं उसमा विक्रण के लिए नहीं तो आप देख रहे हैं कि काच जो है वह विक्रण के लिए अपारदर्शक होता है औरक्त विक्रणों के लिए अतय इन विक्रणों को आंसिक रूप से असोसित तथा सेश को प्रावर्तित करता है यह क्रियाबिधी सोर उर्जा को हरित ग्रिह में संग्रहित रखता है इसी प्रकार कारबन डाई अक्साइड काणू उसमा को संग्रहित कर लेते हैं क्योंकि यह सुर के प्रकास के लिए पारदर्शक होते हैं उसमा अविक्रण के लिए नहीं यदि कारबन डाई अक्साइड की मात्रा दस्मलो जीरो तीन परसंट से अधिक हो जाती है तो प्राकिर्तिक हरित ग्रिह का संतुलान बिगर जाता है यदि carbon dioxide की मात्रा 0.03% से अधिक हो जाती है तो प्राकिर्तिक हरित ग्रिह का संतुलान दिगण जाता है भूम अंडली ताप ब्रिद्धी में carbon dioxide का विशिष्ट योगदान होता है जलवास नाइट्रस आकसाइड फ्लोरो फ्लोरो कारबन तथा ओजोन होते हैं ठीक है carbon dioxide के अत्रेक्त अन्य जो हरित गैसे हैं उनमें मेथेन जलवास नाइट्रस आकसाइड फ्लोरो फ्लोरो कारबन तथा ओजोन होते हैं ठीक है आक्सीजन की अनुपस्थती में जब बनस्पतियों को जलाया पचाया अथ्वा सडाया जाता है तब में थेर उत्पन होता है आक्सीजन की अनुपस्थती में जब बनस्पतियों को जलाया पचाया अथ्वा साया जाता है तब में थेर उत्पन होता है धान के छेत्रों, कोईले की खानों, दलदली छेत्रों तथा जिवास्म इघनों द्वारा अधिक मात्रा में मेथेन उत्पन होता है क्लोरो-फ्लोरोकार्बन मनुस्व द्वारा निर्मित रशायन है जो वायू प्रसीतक आधि में काम आता है प्लोरो प्लोरो कार्बन भी ओजोन प्रत को हान पहुचा रहे हैं नाइट्रस आकसाइड वाता वरण में प्राकिर्टी गुरूप से उत्वन होता है परन्तु पिछले कुछ वर्सों में जिवास मीदन और उर्वरकों के अधिक परियोग से इसकी मात्रा में उलेखनी व्रिद्धी हुई है यदे इसी प्रकार ताब व्रिद्धी का क्रम बना रहे तो धुरूओ पर इस्थिक हीम नदों के पिघलने की दर अधिक हो जाएगी यदे इसी प्रकार ताब व्रिद्धी का क्रम बना रहे तो दुरूओं पर इस्थिक बर्फ के पिगलने की दर अधिक होगी जिससे समुंद्र के जल अस्तर में बृद्धी हो जाएगी जिसके पढ़ाम सरूप पिर्थवी के निचले अस्थानों में जल भर जाएगा भू मंडली ता बृद्धी के कारण बहुत से संक्राम अप्रोगों जैसे की डेंगो मलेरिया पीत जोर निद्रा रोग आधि में बृद्धी हो जाती है ठीके स्केंज तो यह आपने पढ़ा भू मंडली ता बृद्धी और हरित ग्रिया प्रभाव के बारे में थैंक यू